दोस्तों, जिन लोगों का उम्र 50 प्लस हो चुके हैं, यानी वे लोग जो अपना बुढ़ापे की तरफ बढ़ रहे हैं, तो ऐसे लोगों में देखा गया है कि सेक्सुअल प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा होती है। तो आज इस वीडियो में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि बढ़ता हुआ उम्र के कारण जिन लोगों में सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होती है, वे लोग कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन का सेवन करके बड़ी आसानी से फिर से अपना सेक्सुअल लाइफ को फिर से स्टार्ट कर सकते हैं दोबारा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं डॉक्टर सुप्रिया दत्ता और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा इस YouTube channel Homeo Care Tips को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर आप लोग जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में जो बेल आइकन है उसको भी दबाना ना भूलें। दोस्तों, पुरुषों में होने वाली यौन समस्या के पीछे बहुत सारी कारण हो सकता है, लेकिन बढ़ता हुआ उम्र भी एक कारण है उसमें। हमारे पास ट्रीटमेंट कराने के लिए ऐसे बहुत सारे ऑनलाइन और ऑफलाइन पेशेंट आते हैं जिनका उम्र 50 साल हो चुका है, 55 साल हो चुका है, 60 साल हो चुका है, और जिन लोगों में कोई शारीरिक समस्या नहीं है, ना तो उनको कोई डायबिटीज़ है, ना तो उनको कोलेस्ट्रॉल है, ना तो उनको कोई हार्ट की समस्या है, ना तो उनका ब्लड प्रेशर है, सिर्फ एक ही प्रॉब्लम उनके अंदर होता है, वो है यौन समस्या। लिंग में पूरा कड़कपन नहीं आ पाता है, या टाइमिंग की प्रॉब्लम उनका अंदर देखने को मिलता है, या फिर लो लिबिडो उनका अंदर हो जाता है। बट फिर भी हम लोग उनका रिपोर्ट्स निकालते हैं और रिपोर्ट्स निकालने के बावजूद भी उनका अंदर ऐसा कोई शारीरिक समस्या हमें देखने को नहीं मिलता है। बट फिर भी वे लोग यौन समस्या से ग्रसित हो जाते हैं, हावी हो जाता है उनका अंदर यौन समस्या। तो कहीं ना कहीं ये बढ़ता हुआ उम्र के कारण से ऐसा हो रहा है, आपका लिंग का अंदर ब्लड फ्लो की कमी के कारण से हो रहा है। तो ऐसे लोग जो कि फिजिकल और मेंटल तौर पे पूरी तरह फिट है, जिनका अंदर कोई शारीरिक समस्या नहीं है, सिर्फ बढ़ता हुआ उम्र के कारण जिनका अंदर सेक्सुअल प्रॉब्लम्स हो जाती है, तो ऐसे लोगों में हम लोग वे कौन सी दो होम्योपैथिक मेडिसिन खिला सकते हैं जिन मेडिसिन का इस्तेमाल से इस तरह का प्रॉब्लम, ये जो बढ़ता हुआ उम्र के कारण जो यौन समस्या हो रही है, इससे पेशेंट पूरी तरह निजात पा जाए। तो जो पहला दवा का नाम मेरा जहन में आता है वो है बराइटा कार्ब। दोस्तों, बराइटा कार्ब को होम्योपैथी में बुढ़ापे का मेडिसिन माना जाता है, यानी बुढ़ापे की 70 से 80 प्रतिशत रोगों में ये मेडिसिन काम में आती है। सर से पाँव तक कोई भी डिजीज क्यों ना हो, ये मेडिसिन के बारे में हम लोग सोच सकते हैं। और इस दवा का असर नर्वस सिस्टम पे बहुत अच्छा होता है और बुढ़ापे में नर्वस सिस्टम की ही प्रॉब्लम काफी ज्यादा देखने को मिलता है। तो बराइटा कार्ब को आप 30 पोटेंसी में लेकर आइए और उसका एक एक बूंद आप सुबह शाम लीजिए, डायरेक्ट अपना जीभ पर एक एक बूंद आप ले लीजिए। दोस्तों, अगला जो सबसे बढ़िया दवा है 50 प्लस लोगों के लिए वो है लाइकोपोडियम। दोस्तों, लाइकोपोडियम का ऊपर मेरा इस चैनल का ऊपर दो दो लेक्चर अपलोडेड है, आप लोग उस वीडियो को भी जरूर देखें। और लाइकोपोडियम भी बराइटा कार्ब के तरह ही बुढ़ापे में बहुत अच्छा काम करते हुए देखा गया है। खास तौर पे बुढ़ापे की यौन समस्या पे लाइकोपोडियम बहुत ज्यादा इंडिकेटेड रहता है। मैंने बहुत लोगों को लाइकोपोडियम और बराइटा कार्ब एक साथ देखकर देख लिया है, बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन ये बैठता है। और लाइकोपोडियम को भी आप थर्टी पोटेंसी में लेकर आइए और उसका एक बूंद दोपहर को और एक बूंद रात को आप लीजिए। डायरेक्ट आप एक एक बूंद अपना जीभ पर डाल सकते हैं, या फिर आपको अगर डायरेक्ट लेने में कोई दिक्कत होता है तो फिर आप थोड़ा सा पानी के साथ भी मिलाकर आप पी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो बराइटा का आप थर्टी को सुबह शाम ले और लाइकोपोडियम थर्टी को दोपहर और रात को ले, और इन दोनों ही मेडिसिन को आपको दो महीने तक कंटिन्यू आपको इस्तेमाल करना है हर दिन। जैसे करके मैंने आपको बताया ऐसे ही करके आपको इस्तेमाल करना है। और जैसे ही इन मेडिसिन को लेते हुए दो से तीन हफ्ते हो जाते हैं, आप अपना अंदर बहुत सारे चेंजेस देख पाएंगे। आपका जननांग में बहुत सारे चेंजेस आप देख पाएंगे, फील कर पाएंगे। सबसे पहला चेंजेस जो आप देख पाएंगे वो है आपका अंदर लिबिडो बढ़ गया है, यानी सेक्स के प्रति जो इच्छा है, जो इच्छा की कमी हो चुकी थी वो जो है फिर से ठीक हो चुका है। वो जो है आपको अपोजिट सेक्स के प्रति फिर से इच्छा आपको होना स्टार्ट हो चुका है, ये आप पहले देख पाएंगे। इसके अलावा आपका अंदर जो मॉर्निंग इरेक्शन की कमी हो चुकी थी, सुबह का टाइम जो लिंग में आपको तनाव नहीं आ रहा था, वो भी आपको सही से होना स्टार्ट हो गया है, ये भी आप देख पाएंगे। और भी बहुत सारे चीजें आप अपना अंदर फील करेंगे, जैसे ही मेडिसिन आप लेना स्टार्ट करेंगे आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों 50 प्लस लोगों के लिए ये दो टॉप होम्योपैथिक मेडिसिन है जिनका नाम हमने आपको आज इस वीडियो में बताया है और लेने का तरीका भी हमने आपको बताया है। और अगर इस टॉपिक के रिगार्डिंग आपको मुझसे और कुछ जानकारी चाहिए तो फिर आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, उसका रिप्लाई आपको वहीं पे दे दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इस चैनल का ऊपर आपको एक केस नाम का प्लेलिस्ट आपको देखने को मिलेंगे। उस प्लेलिस्ट का अंदर ढेरों वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि सब पेशेंट फीडबैक और पेशेंट रिव्यू से भरा पड़ा हुआ है। यानी वे पेशेंट जो अपना यौन समस्या के लिए हमारे पास ट्रीटमेंट लिए हैं, उनका प्रॉब्लम ट्रीटमेंट से पहले कैसा था, वो किस तरह का प्रॉब्लम लेकर हमारे पास आए थे और अब वो हमारे पास एक प्रॉपर कंसल्टेशन लेकर ट्रीटमेंट कराने के बाद अपने आप को कितना अच्छा फील कर रहे हैं, कितना बेटर फील कर रहे हैं, ये आप उन वीडियोस में देख पाएंगे। और मेरा इन वीडियोस को बनाने का मकसद सिर्फ एक ही है कि आप लोगों का अंदर होम्योपैथी के रिगार्डिंग एक ट्रस्ट बिल्ड हो। आप लोग ना जाने यौन समस्या के लिए कौन कौन सी एलोपैथी मेडिसिन खाते हैं, कौन कौन सी जड़ी बूटी खाते हैं, कौन कौन सी इंजेक्शन लगाते हैं, जिसका कितना बढ़िया और सेफ ट्रीटमेंट होम्योपैथी में अवेलेबल है विदाउट एनी साइड इफेक्ट। ये दिखाने के लिए आप लोगों का अंदर होम्योपैथी को लेकर एक ट्रस्ट बिल्ड करवाने के लिए मैं इस तरह का वीडियोस आप लोगों के सामने लाते रहता हूं। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं। So thank you very much and have a good.